नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करती हूं आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे और मैं ठीक हूँ। तबीयत भी पहले से ठीक ठाक है, लेकिन पूरी तरह से ठीक नहीं है। और बच्चों का तो चल ही रहा है, सोनू का तो चलेगा, ये तो बारह महीने का मतलब वो है सोनू का। अभी थोड़ा सा आज हमारे यहाँ पे बरसात हुई है सुबह से लेकर दो बजे तक। इस वजह से सोनू के कान में है ना बहुत ज़्यादा दर्द सा हो रहा है, तो अभी दवाई लेके वो वहाँ पे लेटा हुआ है और छोटू जग रहा है, ये कर रहा है अपना मस्ती। कल सारे रात दोनों भाई नहीं सोए थे और आज मुझे जाना था किसी काम से बाहर, तो फाइनली बारिश में भीग कर गई और बारिश में भीग कर ही आई। इस वजह से मेरे थोड़ा सा सर दुख रहा है, तो इसलिए टोपा वगैरह और रखी हूँ। अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, आठ बज रही है और दोनों बच्चों को आज बरसात की वजह से छोड़ के गई थी। और मतलब समझ नहीं पा रही हूँ, बहुत दिनों से ऐसा लगता है जैसे खाना तो खा लेती हूँ, खाने के बाद ऐसा लग रहा है हजम नहीं हो रहा है, या पेट में मतलब पत्थर सा खा लिया, मतलब पत्थर खा लिया या हजम नहीं हो रहा है या कुछ गलत कर रहा है। वो होता है ना कि अपन मतलब आ, कुछ पाप करते हैं या कुछ भी गलत करते हैं तो गिल्ट सा फील होता है ना, तो वैसे ही मेरे साथ मतलब एक गिल्ट सा हो रहा है। और वो गिल्ट इसलिए हो रहा है कि मेरी माँ काफ़ी ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है। लोग अपनी बेटियों की शादी कर देते हैं या शादी कर लेते हैं या हो जाती है ना, तो ऐसी कंडीशन में क्या है, माँ बाप का बोझ कम हो जाता है, उनका माइंड मतलब सही रहती है, टेंशन कम हो जाती है। लेकिन मेरे माँ के साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पहले एक बेटी थी, यानी पहले तो सिर्फ बेटी बेटी थी, वो घर में रहती तो प्रॉब्लम होती, टेंशन होती, बहुत कुछ होता। तो उनकी शादी हो गई थी, मम्मी को लगा ठीक है सब कुछ ठीक है। और अब यानी कि पहले तो है ना बेटी को पालना पड़ता था, और अब आ, मतलब ऐसी कंडीशन हुई शादी के बाद में, जब तक मेरे पति रहा मेरे टच में, यानी मेरे साथ गृहस्थी जीवन में, तो मेरे पति का खर्चा भी मेरी माँ को अफोर्ड करनी पड़ी। उन्होंने सब कुछ मेरे घर का राशन पानी जो भी है सब कुछ किया था कि इसका गृहस्थी जो है बसी रहे। वो कई ऐसे ट्रांजेक्शन मोटा मोटा किए मेरी बैंक में। आ, बैंक में तो आप सबको पता ही है कि मतलब हर चीज़ का प्रूफ होता है। तो कई ऐसे ट्रांजेक्शन किए ताकि मेरी बेटी सुखी रहे, उसकी गृहस्थी बनी रहे, बहुत कुछ किया। जबकि मेरी माँ के पास में कुछ भी ऐसा नहीं है। वो मतलब मैं बहुत ही गरीब परिवार से हूँ। मेरी माँ दूसरे की मतलब काम करके पीजी हॉस्टल वगैरह में काम करके खाना बना के जो भी पैसा वगैरह मिलता है, उन्होंने जो भी ज़िंदगी भर का कमाई का सेविंग का किया था, उन पैसों को उन्होंने इकट्ठे किया था और उन पैसों को उन्होंने मुझ पर लगा दिया मेरी शादी के बाद में, ताकि मेरी गृहस्थी बसी रहे। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, बाकी उल्टा हुआ। मेरी मम्मी देते गए देते गए देते गए, उनके बैंक बैलेंस ज़ीरो कर चुकी थी मैं।
यानी कि मेरी मम्मी देते देते ज़ीरो कर लिया था और फ़ायदा क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। मैं वैसे के वैसे रह गई और उनको छोड़ना था तो उन्होंने छोड़ दिया। और आज के टाइम पे जब मेरे पति को ये लगा कि पैसा मांग मांग के, मांग मांग के थक गए, मैंने उनको पैसा देना ही छोड़ दिया। और पैसा देना पता है कब से छोड़ दिया? जब मुझे पता लगा कि मेरे पति का अफेयर किसी और औरत के साथ में चल रही है, वो भी किसी अम्मा की उम्र की, ठीक है। तो उनके साथ जब मुझे पता लगा कि अफेयर है, उसके बाद में फिर मैंने इनको पैसे यानी मेरी पीयर से खर्चा मंगवाना बंद कर दिया। तो फिर इस बंदे को लगा कि भाई जो पैसा मैं कमाता हूँ वो तो मैं उधर खर्च कर देता हूँ, तो घर खर्चा अगर मेरे साथ रहेंगे तो देना पड़ेगा। और इधर ही देखते देखते मेरी मम्मी इस तरह से चलते चलते मेरे बीच में देखिए दो बच्चे हो गए जो कि मेरे साथ में हैं, तो मेरा पति ऐसे छोड़ के चले गए। और अब इस उम्र में मेरी माँ तीनों का खर्चा मतलब उठा रहा है, मेरी मेरी दोनों बच्चों का उठा रहा है। तो सोचिए एक माँ का शादी करा के क्या फ़ायदा हुआ। पहले तो दामाद को सींचा, दस पंद्रह साल तक दामाद को सींचा। अब जब दामाद भाग गए तो इनके नातिन रह गए, तो अब नातिन प्लस बेटी तीन जनों को सींच रहा है। अब मैंने उनसे बात की थी मेरी मम्मी से कि मैं काम पे चल जाऊँ, आप दोनों बच्चों को रख लीजिए। तो उन्होंने बोला मेरी इतनी उम्र हो गई है तो मैं मतलब उनका स्कूल भेजना करना सब कुछ अकेले से नहीं कर पाती हूँ। और बच्चे, दोनों बच्चे को एक बुजुर्ग औरत जो कि मतलब सत्तर साल हो चुकी है तो वो नहीं पाल पाती है। हकीकत बात ये भी है, जिनके छोटे बच्चे उनको पता होगा कि ना उनको टाइम पर मेडिसिन देना, लेटरिन पे सब बहुत सारे ऐसे काम हो जाता है छोटे छोटे जो नहीं हो पाता है, बड़ों बड़ों से नहीं हो पाता, तो वो तो बहुत ही बुजुर्ग हो चुके हैं, उनके हाथ पैर पूरी तरह से काम नहीं करती है और कुछ भी जैसे दूध वगैरह गर्म करती है तो भूल जाती है, उसमें कभी चाय पत्ती डाल देती है, चाहे वो दो किलो दूध हो चाहे डेढ़ किलो दूध हो, बहुत बुरी तरह से बुजुर्ग हो चुके हैं। तो ऐसी एक बुजुर्ग इंसान के सहारे तीन तीन जान को छोड़ गए और वो औरत जो कमा के ला रही है, आज मुझे उन्होंने घर चलाने के लिए दो हज़ार रुपये दिए हैं। तो मेरी माइंड इतना ख़राब हो रहा है ना, इतना ख़राब हो रहा है कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। ऐसा लग रहा है उनका कमाई जो खा रही हूँ ना वो हजम नहीं हो पा रहा है, या फिर माइंड में ऐसा मतलब दिक्कत हो रही है ना, ऐसा लग रहा है क्या करूँ, मतलब क्या करूँ अपने आप का, क्या करूँ, ऐसा क्या करूँ, मतलब बहुत ज़्यादा दिमाग से है ना, क्या बताऊँ कि कैसे मतलब किन लफ्ज़ों में बयां करूँ कि मेरे साथ मतलब कैसी कंडीशन हो रही है। आज तीन इंसान को एक सत्तर साल की औरत पाल रही है, तो मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि मतलब मैं हूँ क्यों इस धरती पर, क्यों हूँ, मतलब क्या हूँ, मतलब मैं समझ नहीं पा रही हूँ। और सब कुछ वो उठा रही है खर्चा। और वो बेशरम बेहया इंसान को इतना तक मतलब शर्म नहीं है कि जब इसके आगे पीछे कोई है ही नहीं, एक सत्तर साल की बुजुर्ग औरत, उसको सब कुछ पता है। जब कोई इंसान पंद्रह साल तक किसी के रिश्ते में रहते हैं ना तो उसको सब कुछ पता रहता है। और वो इंसान इस तरह से उस बुजुर्ग औरत के ऊपर छोड़ के गया है और उसको पता है छोटा बच्चा लेकर मैं कुछ काम नहीं कर सकती, कम से कम खाना खर्चा तो दे ही सकते हैं। खाना खर्चा के फूटी कौड़ी नहीं देता, नोटिस तक भेज देता है। अगर उनको फ़ोन करती हूँ तो नोटिस आ जाता है, अगर मैं कुछ भी मतलब कुछ भी मैसेज कर देती हूँ तो उसका भी नोटिस आ जाता है। वो सिर्फ नोटिस पे नोटिस भेजे जा रहे हैं। कभी तलाक का नोटिस आता है, कभी फ़ोन नहीं करने का नोटिस आता है, मतलब कभी क्या कभी क्या, हर चीज़ के लिए नोटिस भेज देता है। उस इंसान को कम से कम मेरा ठीक है, उस इंसान को कम से कम मेरा अगर नहीं देना ना तो ठीक है, समझ में आती है कि है ना मेरा खाना खर्चा नहीं देना ठीक है, लेकिन कम से कम जो खुद का बच्चे हैं, खुद का जीव है, तो उनको तो दे ही सकते हैं। और इतना छोटे बच्चे को छोड़ के, अभी तो ये थोड़ा सा फिर भी बड़ा हुआ है, और इसके बाप को गए हुए साल भर से ऊपर हो चुका है, तो इन बच्चों का तो कम से कम मासूमों का तो खाना खर्चा देता है ना, वो तो देना चाहिए ना। और खाना खर्चा देने के लिए मतलब बच्चों के लिए तो देना चाहिए ना, उनको इतना तक शर्म नहीं आता। एक सत्तर साल की औरत उससे अपने बच्चों का पालन पोषण करवा रहा है, अपनी बीवी का पालन पोषण करवा रहा है, और खुद अपना पैसा कमा के एक मतलब लफ्ज़ यूज़ नहीं करना चाहती और करूँगी भी नहीं, दूसरे जो शादी कर रखा है, बेटा है, बेटे को पाल रहा है दूसरे का, दूसरे की बेटी को पाल रहा है, उसका पोता पोती को पाल रहा है, मतलब जो भी है अपनी शौक को इच्छा पूरे कर रहा है। तो समझ में नहीं आता है कि ये आज के टाइम पे ये जो अडल्ट्री या जो भी चल रहा है ना, पता नहीं इससे कितने घर तो बर्बाद हुई है और कितना हो रहा है। और इंसान, मेरे को तो इस कदर बर्बाद किया गया ना कि जहाँ से मतलब मैं उठने की हालत में नहीं हूँ, फिर भी अब तो है ना पहले से थोड़ा सा दिमाग की स्थिति ठीक है, पहले से थोड़ा सा तैयार हूँ। पहले तो बहुत बुरी तरह टूट चुकी थी, छः महीने तक मैंने खाना तक ऐसा मान लीजिए कि एक टाइम तक नहीं खाई, बस जिंदा रहने के लिए ना एक चम्मच दो चम्मच खाना खाती थी, वो भी कभी कभी नहीं खाती थी। दो दो दिन तक खाना नहीं खाई मैंने, तीन तीन दिन तक खाना नहीं खाई मैंने, ऐसी हालत हो गई थी, मैं मैं जिंदा नहीं थी, बिल्कुल लाश सा बन गए थे। अब तो फिर भी जिंदा हूँ, लेकिन ये दो तीन दिन से ना मम्मी की तबीयत खराब चल रही है। जो मैं ये सोच रही हूँ कि एक सत्तर साल की औरत तीन जीव को पाल रहा है और वो इंसान बच्चे पैदा करके दूसरा शादी करके आराम से जी रहा है, तो उनके लिए कोई कानून नहीं है, कुछ भी नहीं है, आप कुछ नहीं कर सकते हो। अगर आपका पति इस तरह से छोड़ के जा रहा है तो अच्छी बात है, बस ये मेंटेनेंस के लिए आप कोशिश कर सकते हो, वो भी अगर लागू होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो ठीक है।
लेकिन उस बेहया इंसान को इतना सा ज़रूर सोचना चाहिए कि दो दो छोटे बच्चे हैं, एक बुज़ुर्ग औरत से इस तरह से कैसे मैं घर का चलूँ, कैसे क्या करूँ। नहीं सोच रहा है ना, लेकिन मैं भगवान से यही कहूँगी, और भगवान से भी मेरा ना भरोसा लगभग उठ ही चुका है। क्या कहूँ भगवान से, यही कि है ना आज इतनी बुरी दशा में छोड़ के गए, साल भर हो गए, खर्चा पानी नहीं दे रहा है। मेरी माँ की हालत इतनी गंभीर हो रही है, जहाँ दो तीन दिन से मैं टेंशन में हो रही हूँ, लेकिन किसको फ़र्क है, कोई फ़र्क नहीं है। तो हर औरत को है ना अपने ऊपर तो मतलब अपने पैरों पर तो खड़े होने ही चाहिए, चाहे वो कुछ भी हो। इस तरह से दूसरे पर मतलब डिपेंड रहने से पता है क्या होता है, ये इस तरह बच्चे छोड़ के गया, अगर मेरी माँ नहीं होती तो क्या होती, रोड पर है ना भीख मांगती मैं, शायद भीख भी आजकल देना सिग्नल पर बंद कर दिए, कौन देता जवानों को भीख, कोई नहीं देता, और देना भी नहीं चाहिए। मेरे से बहुत ही ज़्यादा मनी मन में ना गिल्ट फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है सीने में दर्द सा होने लग रही है। तो क्या कहूँ, कहने के लिए मेरे पास कोई लफ्ज़ नहीं है दोस्तों। आप लोग ही बताइए कि मतलब क्या करूँ, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मुझे मतलब क्या करना चाहिए ऐसी हालत में, क्या डिसीजन लेना चाहिए, नहीं समझ पा रही हूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे ऐड करती हूँ, मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी है ना जरा सा भी अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।